अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Maths की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। सभी बच्चे अपनी Maths की बुक ओपन कर लीजिए। पेज नंबर 276, एक्सरसाइज 14.1, क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 हम कर चुके हैं। आज क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे। सभी बच्चों को एक्सरसाइज पूरा चैप्टर, चैप्टर नंबर 14 प्रैक्टिकल कॉपी में करना है। तो क्वेश्चन नंबर 4 है, draw any circle and mark points A, B and C such that. आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है और क्योंकि इसमें, अ, मेजरमेंट नहीं दी गई है तो आप अपने हिसाब से कोई भी सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। अ, मेजरमेंट कुछ भी ले सकते हैं। ए पार्ट है, A is on the circle. अब उसके बाद आपको ए पॉइंट सर्कल के ऊपर आपको मेंशन करना है। बी पार्ट है, B is in the interior of the circle. Interior का मतलब होता है अंदर, यानी कि बी पॉइंट आपको सर्कल के अंदर शो करना है। एंड सी पार्ट है, C is in the exterior of the circle. Exterior कहते हैं सर्कल के बाहर, और आपको सी पॉइंट शो करना है सर्कल के बाहर। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से करना है ये काम। तो सबसे पहले आप ऊपर एक्सरसाइज मेंशन कर लीजिए, एक्सरसाइज 14.1 और क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे हम। तो यहाँ पर आंसर नंबर सॉरी 4 करेंगे, तो आंसर नंबर 4 डाल लीजिए। इस तरीके से मेंशन कर लीजिए। अब क्या करना है, सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ करना है और सर्कल आप अपने हिसाब से कितनी भी मेजरमेंट का ड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक पॉइंट लेंगे ओ, ये सेंटर पॉइंट है, और यहीं से सर्कल को ड्रॉ करना है। ये देखिए यहाँ हम सर्कल को ड्रॉ करेंगे। ये सर्कल ड्रॉ कर लिया। देखिए ये तो सेंटर है। अब हम इसके तीनों पार्ट करेंगे। फर्स्ट है A is on the circle, हमें ए शो करना है जो सर्कल के ऊपर होना चाहिए। तो ये देखिए पॉइंट ए सर्कल के ऊपर कहीं भी आप ले सकते हैं, लेफ्ट में, राइट में, ऊपर, नीचे। तो मैंने यहाँ पर लिया है, ये है पॉइंट ए, ये सर्कल के ऊपर है। नेक्स्ट हमें लेना है B is in the interior of the circle. Interior कहते हैं सर्कल के अंदर वाले पार्ट को। तो बी आप कहीं भी ले सकते हैं सर्कल के अंदर। तो बी मैं ले रही हूँ यहाँ पर, ये है B, B is in the interior of the circle. अब है C part, C is in the exterior of the circle. Exterior कहते हैं सर्कल के बाहर, तो आप सर्कल के बाहर कहीं पर भी ले सकते हैं सी, सी पॉइंट। तो ये देखिए सी लिया है मैंने यहाँ, exterior of the circle. Exterior कहते हैं सर्कल के बाहर, इंटीरियर कहते हैं सर्कल, सर्कल के अंदर। और ऑन the circle का मतलब है ये जो सर्कल की, ये जो आपने सर्कल ड्रॉ किया है, इसका ये जो सरकमफेरेंस है ना, ये पूरी लाइन जो आपने ड्रॉ करी है इस पर आप कहीं पर भी आपको एक पॉइंट लेना है और उसे, उसको आपको ए मेंशन करना है। यहाँ पर भी ले सकते हैं, यहाँ भी ले सकते हैं, कहीं पर भी आप ले सकते हैं। अब करेंगे question number five. Question number five है, let A B be the centres of two circles of equal radii, draw them so that each one of them passes through the center of the other, let them intersect at C and D, examine whether AB and CD are at right angles. देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको दो इक्वल रेडियस के आपको सर्कल ड्रॉ करने हैं और इसमें बताया गया है कि जो आप दूसरा, जब आप दूसरा सर्कल ड्रॉ करेंगे तो फर्स्ट वाले का जो सेंटर है ना, तो उसके ऊपर से सेकंड वाला, सेकंड वाले का, यानी जो सेकंड सर्कल आप ड्रॉ कर रहे हैं तो वो फर्स्ट के सेंटर को टच करते हुए ड्रॉ करना है आपको। और उसके बाद, और उसके बाद आपको ये एग्जामिन करना है कि ए बी लाइन और सी डी लाइन जो है ये दोनों क्या राइट एंगल्स ड्रॉ कर रही हैं, क्या ये दोनों लाइंस राइट एंगल्स बना रही हैं। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरीके से करना है। ये है आंसर नंबर फाइव। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरीके से करना है। सबसे पहले सेम रेडियस के दो सर्कल ड्रॉ करने हैं, तो मैं मेजरमेंट लूँगी फाइव सेंटीमीटर। ये देखिए मैं यहाँ पर मेजरमेंट ले रही हूँ, यहाँ पर मैं फोर सेंटीमीटर लूँगी। फोर सेंटीमीटर रेडियस के दोनों सर्कल मुझे ड्रॉ करने हैं। ये देखिए फोर सेंटीमीटर के। अब ये मैंने ले लिया फर्स्ट सर्कल का सेंटर पॉइंट ओ। सबसे पहले मैं फर्स्ट सर्कल ड्रॉ करूँगी। ये देखिए इस तरीके से पहले फर्स्ट सर्कल ड्रॉ करूँगी। अब ड्रॉ करना है सेकंड सर्कल और दोनों का रेडियस सेम होना चाहिए। इसका मैंने फोर लिया है तो सेकंड वाले सर्कल का भी फोर ही लेना है। और उसमें क्या चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि जो हम सेकंड वाला सर्कल ड्रॉ, जब हम सेकंड वाला सर्कल ड्रॉ करेंगे तो उस सर, वो जो सर्कल है वो इसके सेंटर को टच करके निकल, टच करके तब हमें उस सर्कल को ड्रॉ करना है कि यानी वो फर्स्ट वाले सर्कल के सेंटर को टच करेगा। ये देखिए मैं सेकंड सर्कल अब यहाँ से ड्रॉ करूँगी और वो सेंटर ओ को टच करेगा। ये देखिए ये जो फर्स्ट वाले सर्कल का सेंटर है सेकंड वाले सर्कल ने इसको टच किया है। ये देखिए यहाँ पर देखिए अब ये दो पॉइंट्स जहाँ, जहाँ से हमने सर्कल को ड्रॉ किया है तो इनका हम नाम रखेंगे ए और बी। ये दोनों हैं ए और बी, और जहाँ पर ये दोनों आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं ये पॉइंट्स हैं सी और डी। क्या है? सी और डी। इन्हें ज्वाइन कर दीजिए।
अब लास्ट में आपको एग्जामिन करना था कि ये जो ए बी और सी डी आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो क्या ये 90 डिग्री का एंगल बना रही हैं? तो यस, ये देखिए यहाँ पर 90 डिग्री के एंगल बन रहे हैं। चलिए अब इसकी कंस्ट्रक्शन लिखेंगे। एक्सरसाइज 14.1 और कंस्ट्रक्शन लिख रहे हैं हम आंसर नंबर 5 की। तो लिखेंगे इन द गिवन फिगर, यानी जो फिगर दी गई है उसमें in the given figure two circles of equal radii, two circles of equal radii intersect each other, intersect each other at C and D on, at C and D on, on measuring M E A S U R I N G, measuring we see that. और उसके बाद जब हमने इसको एग्जामिन किया तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि सी और डी जो आपस में, ए बी सी डी जो आपस में इंटरसेक्ट कर रही थी, उन्हों-, वो क्या, उन्होंने कौन सा एंगल बनाया, दोनों ने 90 90 डिग्री का एंगल बनाया, यानी कि राइट एंगल्स बनाए। We see that line A B and C D, line A B, line segment A B and C D intersect each other, intersect each other at right angles, right angles. तो एक्सरसाइज 14.1 कंप्लीट हो गई है। उम्मीद है आपको समझ आए होंगे आंसर नंबर 4 एंड 5। चलिए बाकी का इंशाल्लाह न्यू एक्सरसाइज नेक्स्ट क्लास में करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।